ये कहानी मैं एक लड़के के पॉंट आफ यू से बता रहा हूँ ये घटना मेरे साथ करीब 2006 में हुई थी वो गर्मी का मौसम था और मेरे समर विकेशन चल रहे थे इसलिए मैं अपनी फैमली के साथ एक जंगल में आया था जब मैं पहली बार उस पेड़ पे चड़ रहा था तब तो मुझे काफी ज़्यादा दिक्कत हुई थी बट प्रैक्टिस करते करते मैं उस पेड़ पे चड़ना सीख गया और उस जंगल का नजारा भी उस पेड़ से काफी ज़्यादा मस्त दिखता था वो नेचर का व्यू और जानवरों की आवाजे बहुत ही ज़दा प्लीजिंग थी मुझे वो नजारा इतना ज़्यादा पसंद था कि मैं कभी कवार तो घंटो उस पेड़ पे बैट के उसी नजारे को देखता रहता था जब मुझे ज़्यादा देर हो जाती थी तब मेरी मॉम मुझे वहाँ पे बुलाने के लिए आती थी ऐसे ही एक दिन मुझे मेरी मॉम की आवाज आई वो मुझे नीचे बुला रही थी मैं उस पेड़ से नीचे उतरने लगा लेकिन तब ही मैंने एक चीज नोटिस की मेरी मॉम की आवाज जाड़ियों में से आ रही थी और ये काफी अजीब था क्योंकि मेरी मॉम जाड़ियों में जाने से ड़ती थी क्योंकि जाड़ियों में अकसर वो कीड़े और साफ वगहरा होते हैं और उनसे मेरी मॉम को काफी ड़ लगता था और यह मेरा वहम भी नहीं था वो साफ साफ मुझे ही बुला रही थी और उनकी आवाज उधरी से आ रही थी लेकिन जब मैं नीचे उत्रा तब मैंने उनकी आवाज में एक अजीब सा भारीपन महसूस किया और मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि वो काफी गुसे में मुझे बुला रही है इससे मैं थोड़ा सा डर गया था मैं आसपास देखने लगा कि आखिर मेरी मॉम कहां पे खड़ी है क्योंकि मैं उन्हें देख नहीं पा रहा था तब ही मुझे फिर से मेरी मॉम की आवाज आई लेकिन इस बार मेरी मॉम की आवाज मेरे घर से आ रही थी और एक्जैक्ट मॉमेंट पे मेरी मॉम की आवाज मुझे फिर से आई लेकिन इस बार जाड़ीयों में से मुझे जैसे ही ये पता चला मैं काफी ज़रा डर गया और मैं वहाँ से जल्दी से भागने लगा क्योंकि मैं समझ गया था कि जाडियों में से जो आवाज आ रही है वो मेरी मॉम की नहीं है कोई तो था जो कि उनकी आवाज को मिमिक कर रहा था और लगातार मुझे भुला रहा था मैं जल्दी से वहाँ से भागने लगा मुझे भागने की आदत नहीं थी इसलिए मेरे पैर में क्रैम पाने लगा बच टिल मैं अपनी पूरी जान लगा के वहाँ से भाग रहा था लेकिन तभी मैंने किसी के टो फुट स्टेप सुने कोई तो मेरा पीछा कर रहा था और साथी साथ मुझे बुला रहा था लेकिन इस बार वो मेरी मॉम की आवाज नहीं थी मैं जल्दी से भाग के अपने घर के पास गया मैंने देखा कि मेरी मॉम बाहर खड़ी थी और मेरा इंतजार कर रही थी लेकिन मैं जैसे ही अपने घर के अंदर घुशा मैंने देखा कि पीछे से जो आवाज आ रही थी वो बंद हो गई मैं जल्दी से अपने मॉम के पास गया और उनके गले लग गया मेरी मॉम काफी कन्फ्यूज होई कि मैं इतना डरा हुआ क्यो हूँ वो मुझसे पूछने लगी कि आकर तुम इतना डरेवर क्यो हो और इतना तेज क्यो भाग रहे थे मैंने उनसे पूछा कि क्या आपने किसी की आवाज सुनी लेकिन उन्होंने का कि नहीं उन्होंने किसी की भी आवाज नहीं सुनी क्यार मैंने उन्हें उस समय सब कुछ नहीं बताया मैंने उन्हें कहा कि आप घर के अंदर चलो घर के अंदर आने के बाद मैं कुर्सी में बैटा और देन मैंने अपनी मॉम को सब कुछ एक्स्प्लेइन किया कि आखिर मैंने क्या देखा और क्या experience किया लेकिन मुझे पदा था कि मेरी मॉम मेरा विश्वास नहीं करेंगी और अब कॉर्स उन्होंने मेरा विश्वास नहीं किया उन्होंने कहा कि ये जरूर तुमारा कोई वहम होगा मैंनों ने कहा कि नहीं मैंने सच में किसी के footstep सुने थे और आपकी आवाज सुनी थी जो कि जाडियों में से आ रही थी और वो आवाज मुझे बुला रही थी लेकिन उस आवाज में एक अजीब सा भारीपन था लेकिन मेरी मॉम ने मेरा विश्वास नहीं किया उन्होंने सिर्फ एक ही चीज कही कि ये शायद तुमारा वहम ही होगा खैर मैं इसमें उनका भी दोश नहीं दूँगा क्योंकि अगर मैं भी उनकी जगा होता तो मैं भी यही कहता लेकिन मुझे पता था कि मैंने जो experience किया था वो सच में मेरे साथ हुआ था और वो मेरा कोई वैम नहीं था उसके करीब तीन-चार दिन बाद ही हम लोग वहां से चले गए लेकिन आज भी मैं सोचता हूँ कि आखिर वो आवाज किसकी थी उस से मैं 18 साल गा था जब यह घटना मेरे साथ हुई एक दिन मेरे कजन्स मेरे घर पे आये थे मैं और मेरा कजन ब्रदर हम दोनों गेम खेल रहे थे मेरे कॉंसोल पे और मेरी कजन सिस्टर टेबल पे बैटके हमें देख रही थी कुछ दियर बाद मेरे कजन ब्रदर ने मुझसे कहा कि क्यों न हम लोग बाहर जाके खेले मुझे भी ये आइडिया काफी दा सही लगा तो मैंने अपना बेजबॉल बैट उठा लिया और उसके बाद हम लोग बाहर खेलने के लिए निकल गए हम लोग ने बाहर काफी देर तक बेजबॉल खेला मेरे नेबर में कुछ प्राइवेट ग्रेवियार्ड थे लेकिन मैं उन्हें एक्स्प्लोर करने के लिए कभी भी नहीं गया था अफकॉर्स मुझे उनसे डर लगता था तभी मेरी कजन सिस्टर ने मुझसे का कि चलो हम उस ग्रेवियार्ड को आज एक्स्प्लोर करते हैं मेरी कजन सिस्टर की एक दोस्त भी वहाँ पे थी वो इस आइडिया से काफी डर गई थी उसका कहना था कि उन ग्रेवियार्ड के आसपास काफी पैरनॉर्मल एक्टिविटीज होती है लेकिन मेरी कजन ने का कि हमें वहाँ पे जाके इन सब एक्टिविटीज को देखना चाहिए उन ग्रेवियार्ड के बार फैंस लगी हुई थी जिसकी वज़ा से हम लोग अंदर नहीं जा पा रहे थे मेरा भाई उस फैंस पे चड़ने की कोशिश कर रहा था लेकिन तभी वो गिर गया क्योंकि वो फैंस काफी ऊची थी एंड सच कोऊं तो मुझे हाइट से काफी दर डर भी लगता था लेकिन किसी तरह हम तीनों नहीं उस फैंस को पार कर लिया और उसके बाद हम उस फैंस के उस साइड आ गए हम सबने वहाँ पे काफी सारी चीज़े एक्स्प्लोर की एंड थन हम वहाँ पे भी खेलने लगे हम लोग वहाँ पे एक दूसरे के उपर मिट्टी फैक रहे थे फिर मैं उन ग्रेव के उपर फ्रंट फिलिप्स मारने लगा मुझे पता है कि यह सब गलत है लेकिन उस समय मैं काफी सब मौज के मूड में था एंड मैंने इन सब के बारे में ज़्यादा नहीं सोचा तभी मैंने अपनी कजन सिस्टर को देखा वो काफी डरी हुई लग रही थी जैसे कि उसने कुछ अजीब सा वहाँ पे देख लिया हो तभी वो एक डायरेक्शन की दरफ चलने लगी मुझे नहीं पता कि आखिर वो किस चीज की दरफ जा रही थी देन तभी वो अचानक से रुकी एंड टेस्टे सांस लेने लगी हम लोग उससे लगतार पूछ रहे थे कि आखिर तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है तुम कहां पे जा रही हो बट मेरे ये पूछते ही मेरी बेहन अचानक से चलनाने लगी वो उस समय काफी तेस तेस चलना रही थी तभी मेरा कजन ब्रदर भी वहाँ पे जल्दी से भाग के जाने लगा और उसके पीछे मेरी उसी तरफ भागा लेकिन तभी मेरा कजन ब्रदर रुका और मैं देख सकता था कि वो काफी ज़रा डरा हुआ था मैं जब उस जगा पे पहुँचा तम मेरे नाक में एकदम बहुती भद्दी सी समयल आई वो समयल किसी सडीवी चीज़ की थी और वो बहुती ज़्यादा वर्स थी और तम मैंने देखा कि आखिर वो समयल आ कहां से रही है वो भद्दी से समयल एक डेड़ बॉडी में से आ रही थी और उसकी हालत बहुती ज़्यादा भयानक थी उसका शरीर अजीब तरीके से मुड़ा हुआ था और उसके हातों में और पैरों में से हड़िया निकल रही थी उस लड़के का चेहरा देखके मैं ये कह सकता हूँ कि उसने मरते वक्त कुछ भयानक देख लिया था उस चीज़ को देखके मैं उस समय एकदम शौक में चला गया मुझे समझ नहीं आया कि आकर मुझे उस समय क्या करना है मैं वहाँ से भागना चाता था लेकिन डर के मारे मैं भाग नहीं पा रहा था तभी मेरा कजन प्रदर वहाँ पे आया और उसने मुझे से कहा कि जल्दी से यहां से भाग लेकिन उस डेड बॉडी को देखके मैं एक शौक में चला गया था और इस वज़े से मैंने अपने कजन प्रदर को कोई रिस्पॉंस ही नहीं किया लेकिन मेरे भाई ने इस चीज का बिल्कुल भी वेट नहीं किया उसने तो सीधे मुझे उठाया और फिर वो वहाँ से भागने लगा हम लोग घर पे पहुँच गए लेकिन उस समय हम इतना ज़ादा डरे हुए थे कि हम लोगों ने एक दूसरे से बात ही नहीं कि उसके बाद मेरे डैड का ट्रांसफर हो गया था तो इस वज़े से मैं दूसरे शैर में चला गया था बट वो सीन अभी तक मेरे दिमाग से नहीं गया मुझे काफी सालों तक उस चीज के नाइट मेर साते रहे और शाहिद मैं उस घटना को अपने मरते दम तक नहीं भूल पाऊंगा